महिलाएँ क्या हनुमान जी की पूजा आराधना कर सकती है या उसके कोई नियम विद्वानों ने और शास्त्रों में बताए गए हैं? इसकी जानकारी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। आप और हम बखूबी जानते हैं कि रामायण काल में जो सर्वश्रेष्ठ कैरेक्टर थे वो श्री हनुमान जी। और भगवान राम के द्वारा दिए गए वरदान से वे चिरंजीवी हैं, वे अमर हैं। और आज भी कहते हैं कि जहाँ सुंदर कांड होता है, जहाँ रामचरितमानस का पाठ होता है, जहाँ हनुमान चालीसा होता है, जहाँ बजरंग बाण होता है, वहाँ श्री हनुमान जी उपस्थित रहते हैं। वो दिगर बात है कि हमारे पास में वो दिव्य चक्षु नहीं है कि हम उन्हें देख सके। और जागृत देवता होने के कारण उन की पूजा अर्चना मैं मानकर चलता हूँ कि ना केवल हिंदुस्तान में ही बल्कि शायद हिंदुस्तान के परे भी कई मुल्कों में, कई देशों में होती है। आज का विषय हमारा ये नहीं है कि हनुमान जी का चरित्र, हनुमान जी की पात्रता, हनुमान जी की योग्यता, हनुमान जी का त्याग, ज्ञान, बुद्धि, विवेक क्या थी।
बल्कि हमारा तो जो मुख्य बिंदु है वो ये है कि क्या हनुमान जी की पूजा महिलाएँ कर सकती है? यदि हाँ तो क्या उन्हें कोई सावधानी या सावधानियाँ रखनी होती है? यदि हाँ तो क्या? जैसा कि हम जानते हैं कि कोई भी देवी देवता हो, स्त्री पुरुष दोनों को समान अधिकार होता है पूजा पाठ करने का। लेकिन साथ ही हम यह भी जानते हैं कि श्री हनुमान जी एक ब्रह्मचारी और ब्रह्मचारी होने के नाते कई से प्रतिबंध महिलाओं के द्वारा उनकी पूजा पर बताए गए हैं। उन प्रतिबंधों की, उन सावधानियों की बातें हम करें उसके पहले एक बात तो ये कहूँगा कि आप मेरे इस वीडियो को पूरा सुने। सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करें, शेयर करें। हाँ, अब इसके बाद मैं आगे बढ़ता हूं कि श्री हनुमान जी की पूजा आराधना करने में स्त्रियों की भूमिका क्या रहनी चाहिए, उसमें पहले उनके लिए जो मान्य बातें हैं पूजा आराधना की, पहले हम उस पर विचार करते हैं। महिलाएं श्री हनुमान जी की पूजा आराधना में दीपक लगा सकती है। महिलाएं उन्हें धूप दे सकती है, पुष्प चढ़ा सकती है, समर्पित कर सकती है। उनके लिए भोग बना सकती है और भोग बनाकर उन्हें भोग चढ़ा सकती है। श्री हनुमान जी से वे प्रार्थना कर सकती है। मंगलवार का व्रत यदि रखना चाहे तो मंगलवार का व्रत भी रख सकती है, लेकिन यहाँ एक बात जरूर आपको ध्यान में रखनी होगी कि कुछ समय महीने में ऐसा आता है कि जब उनको पाँच सात दिन मंदिर में, रसोई में, परिंदे के यहाँ नहीं जाना होता है और उन्हीं दिनों में मंगलवार भी आ गया तो ऐसी स्थिति में वह व्रत मान्य नहीं होता है। इसलिए इसे अगर हम ध्यान में रखें तो स्त्रियों को, महिलाओं को मंगलवार का व्रत नहीं रखना चाहिए। क्यों? कि उसके खंडित होने की संभावना पूरी पूरी बनती है। श्री हनुमान जी की प्रार्थना में श्रेष्ठ प्रार्थना जो नित्य प्रार्थना में शामिल है, हनुमान चालीसा का पाठ कर सकती है। संकट मोचन हनुमानाष्टक पढ़ सकती है। सुंदरकांड का भी पाठ कर सकती है। तो महिलाएँ आराम से श्री हनुमान जी की पूजा करें, लेकिन जो जो बातें उन्हें बताई उनको ध्यान में रखते हुए उन्हें पूजा करनी। अब सावधानियाँ क्या रखनी है, उनके लिए निषेध क्या है? पहला है, मूर्ति को स्पर्श नहीं करे। ब्रह्मचारी है वो, इसलिए हनुमान जी की मूर्ति को स्पर्श ना करे, हनुमान जी के चरण स्पर्श ना करे, श्री हनुमान जी को सिंदूर भी ना चढ़ाए। ना केवल सिंदूर, बल्कि अगर चोला होता है तो हनुमान जी को चोला भी नहीं चढ़ा सकती। महिलाएँ हनुमान जी को जनेऊ भी नहीं चढ़ा सकती है। और तो और कपड़ों का जो जोड़ा होता है वो हनुमान जी को नहीं पहना सकती। यदि श्री हनुमान जी का कोई अनुष्ठान है तो महिलाएँ अनुष्ठान नहीं कर सकती है। और महिलाएँ श्री हनुमान जी को पंचामृत से स्नान भी नहीं करवा सकती है। साथ ही साथ अंतिम बात और अंतिम सावधानी जो बताने जा रहा हूँ वह यह है कि महिलाएँ बजरंग बाण का पाठ भी नहीं कर सकती है। ये तमाम बातें महिलाओं को श्री हनुमान जी की पूजा करते समय ध्यान रखनी चाहिए। कुछ हमारे जो विद्वान साथी है वो यह भी कहते हैं कि हनुमान जी के मंदिर में यदि नाभि से नीचे मूर्ति रखी हुई है तो महिलाओं को परिक्रम परिक्रमा भी हनुमान जी के नहीं लगानी चाहिए, कारण कि उनकी छाया हनुमान जी पर पड़ती है। ये सावधानियां महिलाओं को रखनी अति आवश्यक होती है। मैं उम्मीद लेकर चलता हूं कि महिलाओं से संबंधित श्री हनुमान जी की पूजा पाठ के जो नियम हैं और जो सावधानियां हैं, आपको अच्छे से ध्यान पड़ गई होगी, समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप किसी भी प्रकार की क्वेरी करना चाहे, अपने विचार रखना चाहे, आप उसमें रख सकते हैं। जय श्री हनुमान, जय श्री राम, ओम श्री हनुमंते नमः। जय श्री कृष्णा।